कि ने बनाने की कोशिश की तत्व हों को अरेंज किया यह पढ़ रहे हो मैं एक बन्दा आता लोथर मेर ने क्या किया जितने भी ग्यात तत्व थे उनको दो बागों में बाड़ दिया दात्व अधात्व ये काम किसना सुरी क्या बोल दिया मैंने लॉथर मेरे बोल दिया क्या लेवसी है लेवसी उसको बोलते है फादर ऑफ केमिस्ट्री दो बागों में बटा धातू अधातू निपड़ गया हुए उसके बाद दूसरा बंदा कौन साता है प्राउट प्राउट ने एक परिकल्पना दी थी व मिले ग्यारा मिले बोरोन मिला तेविस मिले सोडियम मना इस साइब से बताता गया कौन प्राउट तीसरा एडिंग क्या लिया था डोबे राहिनर जिसको डोबरी नर भी बोलते हैं इंदि में वह बोलता तिन-तिन तत्वों के ऐसे समू होते हैं जिनके गुण समान होंगे लेकिन प्रतम तत्वों और तीसरे तत्वों का अगर भारों का उसत निकाल दो तो दूसरे तत्वों के बराबर आ जाएगा उसका भार यह किसने नियम दिया है डोबरी नर ने इस नियम को बोलते हैं त्रिक का नियम हो जाएगा और उसके बाद में फोर्थ हेडिंग आती दिया जाए यह बंदा कौन सा था नियम क्या दिया अस्ठक का नियम हो जाएगा अच्छा कहां तक लागू होता है केल्शियम तक कभी असपल हो जाता है अक्रिय गैसों की उपस्तिति में तता संक्रमण धातुओं की उपस्तिति में फेल हो जाता है मैं और सबसे लासर सड़्ीन थी कल की वो थी लोथर मेर का वक्र एक बंदा आता ले वह तेबल बनाने की कोशिस करता है तक डिशार्ट ही वता देता हूं कि लोथर मेर अलग देश में काम कर रहा था और एक बंदा आगे पढ़ने वाले जो मोस्ट इंपोर्टेंट है मेंडलीव चप्टर आज से इंपोर्टेंट है यूं माल लो मेंडलीव मेंडलीव अलग देश में काम कर रहा है लोथर मेर अलग देश में काम बहुत भारी है आज नहीं पब्लिश करते हैं कल करवा देते हैं वह यह सोस्ता गया और मेंडरलीव ने क्या किया जैसी रिजल्ट मिले छपवा दिया जिसका रिजल्ट पहले छप गया उसी कहीं माना जाएगा इसाइस सीदी सी बात है जिस बंदें तो मान लो किसी सही था बट लॉतर लॉतर मेरने उसको पब्लिश नहीं कराया इतना फेमस है नहीं इसनिए उसका सिर्फ ग्राफ पड़ते है और ग्राफ क्या बोलता है कि ग्राफ के सीर्ज़ पे कौन मिला शारी अधर तत्वु गढ़ते वे करम में कौन मिला अवरोई करम में कौन मिला है और तल में कौन मिलता है संकरमन तत्तु बोलो या उपधात में बोल दो क्लियर आईगा यहां तक पड़ाता आज हम एडिंग लगाते हैं next heading heading लगाएंगे मेंडलीव की आवर्तसारनी मेंडलीव की आवर्तसारनी यह लो भईया यह heading क्या बोला है क्या था हर एक चीज़ हमें इसकी याद रखनी पड़ेगी important है लिखवाता जाता हूं एक एक पॉइंक जो रटने के वह सीधी रटने उसमें मैं समझाओंगा भी क्या जब इसने आवर्तसारनी मनाई थी तब कुल तत्व 63 थे अब इसमें मैं क्या बताऊं लिखते चले लिखेंगे इसकी सारनी में इसकी सारनी में कुल 63 तत्व उपस्तित थे 63 कुल 63 तत्व उपस्तित थे क्लियर रहेगा आगे देखते हैं अच्छा में लिव ने जो आवर्तसारनी बनाई वो किसके आदार पर बनाई थी पर्मानू भारों के बढ़ते क्रम के आदार पर बनाई थी नेक्स राइन में लिखें इसने तत्वों को उनके पर्मानू भारों के बढ़ते क्रम में व्यवस्तित करके सारनी बनाई पर्मानू भारों के बढ़ते क्रम में व्यवस्तित करते हुए सारनी बनाई अच्छा जैसे इसने पर्मानू भारों के बढ़ते क्रम में सारनी बनाई इसने सोच लिया कि अगर मैं जब तक इसको कोई एक नया नियम नहीं दूँगा तब तक मैं फैमस नहीं होंगा ऐसा ही तो होता ना आज इतने भी देखा होगा आपने कोई ब्रिस बनता है नेता के क्या बोल देता उस ब्रिस का कुछ नाम देते थे और इन्योग्रेशन कर देते और एक बाटा लगा देते के बाई साफ ने इसका इन्योग्रेशन किया बाई साफ ने नहीं मनाया लेकिन इन्योग्रेशन कर दिया तो फैमस हो जाता हुआ आदमी ऐसा ही यह बंदा पहले सी जानता famous होना तो अपने नाम से कुछма कुछ नियम दे दो तो इस बात का उसे एक नियम दे दिया और इस नियम को क्या बोल दिया था मैंडलीव का आवर्त नियम अगला heading मलब इसी के अंदर heading लगाएंगे मैंडलीव का आवर्त नियम मेंडलीव का आवर्थ नियम जो उपर लाइन लिखाई है ना उसी को नियम की रूप में बोल दिया बस मेंडलीव का आवर्थ नियम लिखेंगे तत्वों के भौतिक तथा रसाइनिक गुण उनके पर्माणू भारों के आवर्थी फलन होते हैं पर्माणू भारों के आवर्थी फलन होते हैं आवर्थी फलन होते हैं अच्छा मन में आएगा आवर्थी फलन क्या होता है आवर्थी फलन का मतलब है एक निश्यत दूरी में एक निश्यत गुण का पुनरवर्थी होना जैसे मैं बोल देता हूँ आप एक से दस पे आओ जैसे ही वापस 11 पर आए तो पहले के बराबर गुण मिल जाए फिर आब 11 से 20 पर आओ जैसे 21 पर आओगे एक और 11 जैसे गुण मिल जाए फिर आथ 30 पर आए फिर 31 पर आथा ही वोई गुण मिल गए तो क्या एक निशित अंतराल के बाद गुणों की पुंडरा वर्ती ही हो मैं एक से दस आया हूँ, ग्यारा पे आता ही पेले के बराबर गुण मिल गए, बारा पे आता ही दो के बराबर गुण मिल गए, तेरा पर आता ही तीन के बराबर गुण मिल गए, चवदा पे आता ही चार के बराबर गुण मिल गए, तो आपको नहीं लगता हर दस के बाद प विशित अंत्राल होगा अचा वो अंत्राल क्या है वो आगे जागे हम पढ़ेंगे कि कौन से अंत्राल के बाद गुणों की पुंड़ा वर्ती होती है क्योंकि वर्ग में अलग होता है और आवर्थ में अलग होता है वो बात कर लेंगे आगे तो यह नियम बोल दिया इन्होंने आगे चलते अच्छा इनकी जो टेबल थी उसमें क्या-क्या था उस पे आजाओ इन्होंने जो टेबल बनाई थे मैं एक बार यहां हल किसी बना रहा हूं इन्होंने कुछ ऐसी टेबल बनाई थी जिसमें कुछ खड़ी लाइन ने था इनकी आवर सानी में कुछ खड़ी लाइन थी खड़ी लाइनों को इन्होंने क्या बोल दिया था वर इनकी आवर सानी में कुछ शेतीज लाइन थी इनकी आवर सानी में कुछ शेतीज लाइन थी तो यह जो शेतीज लाइने जो खडी लाइने इनको क्या बोला था वर्ग और यह जो शेतीज लाइने इनको क्या बोल दिया था आवर्थ बोल दिया था अब आपसे पहला चीज यह पूछेगा कि मेंटली की आवर्थानी में जो खडी लाइने थी जिनको वर्ग का ये कुल क यह रहा तीसरा वर्ग यह चौता पांच हुआ यह चटा यह साथ हुआ और फाइनली यह आठ वर्ग हो गई क्या तो बताओ में लीपी साड़ी में कितने वर्ग है आठ लेकिन एक दो तीन चार पांच है ऐसे नहीं लिए इसने रोमन में एक दो तीन चार पांच साथ यूज किया है क्लियर रहेगा आज़ा Z कितने है तो बोलें आवर्ग टोकल साथ यह देखो पहला दूसरा तीसरा चौता पांच वा छटा और यह साथा तोटल आर्ग कितने इसमें साथ क्लियर रहेगा आगे जागे उसने हर वर्ग को दो भगों में बाटा 8 वे वर्ग को लिखते बागों में बाड़ता गया तो उप वर्गों में बाड़ता गया कहां तक साथ तक क्या आठवे को इसने आगे वर्गी करत किया क्या नहीं किया क्लियर हो जाएगा यह लो अच्छा इस आवर्शार्णी में आप अगर एंसी आटी में देखोगे तो एक नया वर्ग जोड़ा हुआ है यह मेंडलीव के टाइम में नहीं जोड़ा था मेंडलीव के जाने के बाद यह जोड़ा है और इस वर्ग को फिर बोल दिया था शुन्य वर्ग बोलना, अब वो आठ कौन कौन से थे एक से आठ तो उसकी जीते जीते और शुनिय वर्ग जोड दिया गया उसके मरने के बाद और उसमें क्या आई थी, अक्रिये कैसे आई थी, यदि आपको पूछे क्या पूछे कि कौन से तत्व में लिव की आवर्सार्णी में नहीं थे अक्रिये गैसे में लिव की आवर्सार्णी में नहीं थी बाद में चोड़ी उस वक्त तो नहीं थी न clear आईगा ये point लिखवा देता हूँ next line में लिखेंगे next point लिखें इनकी आवर्सार्णी में इनकी आवर्षाणी में अक्रिये गैसे अनुपस्तित थी इनकी आवर्षाणी में अक्रिये गैसे अनुपस्तित थी लेकिन बाद में अक्रिये गैसे को अक्रिये गैसे को सुन्य वर्षाणी में रखा गया सुन्य वर्षाणी में रखा गया नेक्स लाइन में लिखेंगे किसावर सार्णी में कुल आठ वर्ग किसावर सार्णी में कुल आठ वर्ग बस्तित है जिन में से रॉमन में लिखना जिन में से जिन में से एक से साथ तक ऐसे लिखना एक से साथ तक वर्गों को दो उपवर्ग वर्गों को दो उपवर्ग दो उपवर्ग केपिटल ए और बी लिखना केपिटल ए तथा बी यह लेको लिखावा केपिटल ए पता बी में वर्गी करत किया गया मैं वर्गी करत किया गया मैं वर्गी करत किया गया अच्छा आठवे को इसने वर्गी करत किया है क्या नहीं यहां रखना सिर्फ और सिर्फ एक से लेकर साथ तक के जो जितने भी वर्गे सबको एबी एबी में बाढ़ दिया इनको भी बाढ़ दिया इनको भी बाढ़ दिया सबको एबी में बाढ़ दिया अच्छा जब इसके बाद में एक आधुनिक आवर्सानी आई, तो आधुनिक आवर्सानी में जितने भी A वाले तत्व थे न, इन सभी तत्वों को प्रती नीदी तत्व कहा गया, जितने भी A में तत्व उपसी थे, सारे कि सारे क्या माने गए? प्रती नीदी तत्व, नेक् उपवर्ग वाले सभी तत्वु आधुनिक आवर्सार्णी में प्रतिनिधी या सामानिय तत्वु कहलाए प्रतिनिधी या सामानिय तत्वु कहलाए आज ही बता दूँगा कि प्रतिनिधी तत्वु कौन-कौन से है क्योंकि हम आज आधुनिक आवर्सार्णी पढ़ लेंगे नेक्स लाइन में लिखें तथा भी उपवर्ग तथा भी उपवर्ग वाले सभी तत्वु बी उपवर्ग वाले सभी तत्वु संकर्मन तत्व कहलाए क्यार आगे चलते थे नेक्स्ट ये तो बात होगी उसके आवर्सार्णी कैसी दिप्ति है क्या है कितने तत्व है क्या नियम दे दिया उस पे आगे अब हम आते हैं इसके आगे सार्णी की कुछ अच्छाहियां और कुछ बुरायों पर आ चाते हैं सबसे पेले इसकी अच्छाहियां मता देते हैं अच्छाई में देखो पहली अच्छाहिय है थी कि पहला बंदा है जिसने कोई सार्णी रख दिया फिर नीचे आठ फिर नीचे आठ लेकिन 20 तक पहुंचा और वह तथी आगे आरेंज करनी पाया तो साड़नी का रूप दे नहीं पाया, साड़नी जैसा लगा हमें, रूप नहीं दे पाया, उसके बाद कौन आ गिया था, लौथर मेर, भाई साथ तो सिर्फ गराफ ही बनाने में रहे गए, इससे पहले कि वो टेबल बनाते, कोई और बना के चाप चुका था, अब वो हैंगे हेडिंग, अच्छा ही यह, भाई मेंडली की आवर साड़नी पढ़ रहे, इसकी अच्छा ही यह पढ़ लेते, डायट हेडिंग लगा दो, अच्छा ही यह, एडवांटेस, इसकी आवर साड़नी की फायद है क्या, पहला लिखो, अध्यन में आसानी, अध्यन में आ बता दू यहां कोई एक चीज है यहां कोई दूसरी चीज है अपन तुलना कर ले तो जादा आसानी तुलनात्म ग्रूप होता है क्या बिलकुल इसलिए इसने शाणी मनाई तो अध्यन में आसानी हो गई अचा दूसरा अब याद करने के लिए बता रहा हूं ऐसा कुछ नही पंडी चीज हो लाके चले जाते हैं अगले उसको पता है नाला की डॉक्टर तो चोड़ो कंपाउंड भी नहीं मनेगा उसको पता है डॉक्टर बनने में इसको 20 साल लगेंगे तब तक तो यह माहा तो पूरी जाएगी कि यह पंडी चीत है क्या बंडा पता पड़े 20 साल पाप रहा है मेरा च्वरा डॉक्तर बार भी पास नहीं हुआ पंडी तो बुलाओ पर लें तो ऐसा होता ना गर पे आप आप दिखाते होंगे बच्पन में पापम में निदिखाया होगा कि मेरा च्वरा क्या बनेगा हो सकता किसी पंडीत मुला आपका बेटा प्रदान मं पंडीत नहीं बोलता है उसको पता जुते पड़ें अभी तो यह भी ताइस के पंडीत इन्हों ने क्या क्या टेबल बनाई और बीच में खाली जगे छोड़ दी तो बोले या टेबल की वीच में खाली जगे क्या करी लोग आगे अगे लोग ले यह नय तत्वा आएंगे आपने पहले सी पता लगा लिए है कोई नए तत्व आईगे बिलकुल जब आपको इतना पता है कि कोई नए तत्व आ रहे है तो उनका नाम भी पता होगा बिलकुल हमें नाम पता है देखो इन्होंने नाम कैसे दिये कोई वर्ग था एक जिसके पास यहां था बुरोन यहां था ऐलुमिनियम यहां उसने गैप छोड़ दिया यहां था इंडियम यहां था थेलियम यह वर्ग तेरा है आप जब आगे मैं आदुनी का आवर सानी पढ़ाऊंगा यहां भी हो जाएगा यहां गैप छोड़ा यहां खाली जगे छोड़ दी और यहां पे था यह लगा अमें तो इन से मतलब है क्या दो खाली जगे छोड़ दी है क्या में लिपने बेलकुल छोड़ दी लोगों पूछा यह जगे किसके लिए बोले नया तत्तु आएगा बहुत बढ़िया बताओ इस तत्तु का नाम क्या होगा और वो नामा करण कैसे करें जो पैदा ही नहीं हुआ उसका नाम कैसे रख दोगे और आभी आपको कोई पूछे क्या आप होने वाले बेटे का नाम बताओ आ कहा दो यो दुजुन Ia का आपने इतियास पड़ा कि कि इस्टी पढ़ी है कि यू मैं और ज jusे मिद्य में इका राजा माराज वते ठीब प्रत्वी सिंग राठो रट्विश्चौांशेंग आया अशिके बेटे का नाम कुछ योख अहर होता ता फिर उसका जो पहृता था उसका नाम प्रत्विराज रख देते थे, प्रत्विराज चोहान, प्रत्विराज चोहान पहला, प्रत्विराज चोहान दूसरा इसे नाम होते थे, मान सिंग प्रत्व, मान सिंग सेकेंड, जो बहुत ज़्यादा प्राक्रमी राजा हो जाता था, उसकी पुस्ते ने अपने बापा या दादा ची का नाम यूज़ कर लेती थी वो इतना पर disclosure पराकर्मी था तो हमारा पॉता इंभ पराकर्मी जाए नाम डाल देते थे लिग्या उसको लगा यह यह collaborate है इसका नाम क्या रखें बोले एलुमिनियूम रखूंगो तो लोग जूते मारेंगे उपर वाला कौन है फिर नीचे कुछ तो चेंज करो तो वहां अपने होता मान सिंग प्रतम मान सिंग जूत्तिय है यह इन्हों कर दियां हैं अल्युमिनियूने इसका नाम बता आरे वाले क्या फागल आदमियों इसका नाम है कि क्छ शीन क happen हो गई क्या तो सबसे इंपॉर्टेंट कुछन यह इसा कि मेटलीव ने करो ह्म आ घिर सम स्कत्तिugen का नाम रखा अब यह तो हम पता एलिमिनियम की जो नीचे था उसका नाम रखा लेकिन जब यह खोजा गया जब यह तत्तु कौन सा था जी ए जिसे हम बोलते हैं गैलियम तो बताओ गैलियम का नाम मेंडलिव ने क्या रखा एक का एलिमिनियम यह एक खुंशन आता एक्जाम अगला देखो, सिलिकन के नीचे खाली जगे थी, यहां एक तत्तू बिलकुल खोजा गया, आया वो तत्तू, देखो कितना बड़ा पंडित है यह, और यहां जो तत्तू आया था, उसका नाम है जर्मेनियम, क्या नाम है, जर्मेनियम, तो आपको पूछ लेता है, एका सिलिक गया तत्तू कौन सा है, यह टेबल बना दूँ क्या, यह important चीज है क्या, तो समझा मैंने दिया है, अब मैं वो लिखवा देता हूँ, जो अपने एक्जाम में आता, next देखो, लाइन लिखते चलो, फिर यह चीजे लिखवा देता हूँ, देखेंगे मेंडलीव ने, मेंडलीव ने कुछ नए तत्वों की, मेंडलीव ने कुछ नए तत्वों की, बविशिवानी की, मेंडलीव ने कुछ नए तत्वों की, बविशिवानी की, तथा, उनको निमन नाम दिये, तथा, उनको निमन नाम दिये, तव यहाँ पर तुम मैं लिखता हूँ, मेंडलीव द्वारा दिया गया नाम, और इधर लिख देते हैं खो जा गया तत्व खो जा गया तत्व देखना दो एलिमेंटी याद रखे हमें पहला हमें याद रखना है एक का एलिमिनियम एक का एलियू मिनियम और ये किस तत्व के लिए नाम रखाता इन्होंने वो रखाता जी ए के लिए और जी ए को हम क्या बोलते हैं गैलियम गैलियम और दूसरा नाम हम याद क्या रखेंगे अच्छा एलिमिनियम एल होता है क्या एलिमिनियम दूसरा तत्तु था एका सिलिकन, एका सिलिकन, अचा सिलिकन का सिंबल SI होता है क्या, इसके लिए जो तत्तु खुजा गया था, वो था GE, इसको बोलते हैं, जर्मेनियम, जर्मेनियम, पर व्याजी, यह टेह लिए, इसकी ट्रिक भी देख लेते हैं अपन तो, इसके ट्रिक ये की याद रख लो के तब भी काम होजाएगा, आप दोनों इ하는데 रखने चाहों, दोनों के लिए बता देता हूँ, एकी याद करना है, तो हता है, यह देखो सिलिकन के लिए नाम क्या मिला, जर्मेनियम मिला क्या, आपको नाम याद नहीं रखे, सिम्मल याद रखो, क्योंकि एग्जामिनर आपको सिम्मल देगा, ना की नाम, इसको याद रखने का तरीका है सीता गीता, सीता गीता, देखो सीता की स्पेलिंग S-I-T-I-E ह नहीं आसकता ना गायतरी में तो जी ए आएगा स्पेलिंग में देखो तो एक याद रख लो तब भी काम हो जाएगा और दोनों याद रखना चाहो तो यहां हो गई सीता गीता और यहां क्या हो जाएगा अल्यूमिनियूम और गेलियम है तो उसके लिए हो जाएगी अलका गायतरी अब गायतरी मुझे लिखना नहीं आता अब अपनी इसाब से लिख लेना अलका भी शाहिद मैंने गलत लिख दिया होगा है सही लिखा है क्या कैसे भी याद रखो हमें याद रखना इम्पोर्टेंट चीज है यह इस्पेशली यह दोनों पॉइंट कैसे भी करके याद करो इम्पोर्टेंट प्रिवियस एयर में कुश्चिंस भी आयों है वापस पूछने की भी संभावना है अचा आपको यह पता देना यह नहीं है सिर्फ 12 के चेप्टर होते हैं आप सब लोग अभी 12 के एक्जाम देखे आयों तो जो आपने 12 में अभी करेंट में पढ़ा है न केमिस्ट्री में वही स्यूइट है 11 जो पढ़ाता हो कुछ भी नहीं आएगा सी यूटी के एक्जाम थोड़ा आसान हुआ होगा पेपर में कुशन्स थोड़े तफ आते हैं बट सलेबस आदा ही है सिर्फ 12 12 पढ़ना होता है यह वाला पार्ट किसमें अतासर केमिस्ट्री में यह 11 का पार्ट है तो क्या सी यूटी में या से कुशन्स आएंगे क्या कभी नहीं आएंगे तो जो लोग सी यूटी की तैयर भी कर रहें सरवाब बिस्तर लगा के सो जाएं क्या नहीं सोना तो फिर हम क्यों पड़ें अरे वह यह पड़ोगे तो आपको तीन चप्टर और समझ पाएंगे और वह चप्टर कोन है वह देखो एक आएगा एस ब्लोग एक आएगा डी और एफ ब्लोग और डी ब्लोग ब प्याइब को पूसकता है कि पता पड़ा आपको डी पी मिली और उसके अंदर प्यूरुडिक टेबल के कुश्चिंट दिये और साथ में लिग दिया सीवीटी अब आप इसलिए बेफिक्र नहीं होना यह चप्टर चाहिए वह स्यूटी की तहरी कर रहा हो या जेट की तहर लों की कर रहा है आपके लिए चेप्टर इंपोर्टेंट है इस यूटी में नहीं है तो हम उस वक्ट जब एक्जाम होगा उस वक्ट हम ज्यादा ध्यान नहीं देंगे इन चेप्टर से क्लिया तो यह याद हो जाएगा आगे बढ़ जाए चाह नेक्स लेता हो अच्छाय घरोके बढ़ते करम में में तो त carbon ? लेकिन एसे तत्त थे जो अरेंज नहीं होरे थे जब अरेंज नहीं होरे थे तो इसने पर्माणू भारों में कुछ correction कर दिये। जिन पर्मानों के पर्मानों भारों में गलतिया निकाले थी, वो तीन तत्व थे, एक था यूरेनियम, एक था बेरिलियम, एक था इंडियम, इन तत्वों के पर्मानों भारों में क्या किया, उसने करेक्शन किया, अचा इनको याद कैसे रखे, इसको याद रखने का तरीका है यू यू मतलब तुंग यू बहिमान इंसान ऐसे याद रख लेना क्लियर आएगा नेक्स्ट लाइन में लिखेंग अगला पॉइंट लिखें मेंडरलीव ने कुछ तत्वों के मेंडरलीव ने कुछ तत्वों के पर्मानु भारों में पर्मानु भारों में करेक्शन को इंद में क्या बोल सकते हैं करेक्शन किये सुधार वेरी गुड पर्मानु भारों में सुधार किये जो निम्न है मेंडरलीव ने कुछ तत्वों के पर्मानु भारों में सुधार किये जो निम्न है कुछ ओलनाइन वालों की टेंशन कतम करते हैं बाई लोग अगरी कल्चर की क्लास कब लगेगी यह चीज आपको यहां मैसेज में मिल जाएगा गुट मॉर्निंग वालों के सबको एक साथ गुट मॉर्निंग है इंग्लिश में भी चलने दो चलेगा आगे बोल रहे हैं सर मन क के नीचे टी-सी भी आता है बिलकुल आता है लेकिन मेंडलीव के टाइम में जो अपनी एंसेहंटी में दिया है मैंने वही लिखाया थेखो मैंना आपको बताया ना तत्त्मों को खोजा गया अब तत्त्मों को खोजे गए कि बात करे थे एक पूरी लिस्ट आती है अगर म किसको बोलते है बोले गेलियम को बोलते है एक का सिलिकन किसको बोलते है बोले जर्मेनियम को बोलते है अच्छा एक का मेगनीज किसको बोलते है बोले टेकनीशियम को बोलते है लेकिन आपके NCRT में ये नहीं है और ये नहीं है तो मैंने सिर्फ ये दो ही पढ़ा है कौन-कौन से पर्मानों के पर्मानों भारों में सुधार किये यूरेनियम बेरिलियम और इंडियल के इंडियम हो गया तो इनको याम लखने का ट्रिक क्या है यूह बहिमान इंसान इससे हम लेट्रिक से याद कर लिया चलो भई यवागे बढ़ जाते कि है पूरी बाते करते हो नेक्स्ट लाइन मेडिंग लगाएं कमियां सावर साणी की कमियां क्या क्या थी उस पे आते हैं देखो पहली सबसे बड़ी कमी यह हाइड्रोजन की इस्तिती बताई नहीं पाया इसको कुछा हाइड्रोजन कहा रखें बोले मुझे भी नहीं पता पहला पॉइंट निए हाइड्रोजन की इस्तिती निश्यत नहीं थी बिल्कुल एप के उपर भी जैट का k्रेश kोर्स फ्री है क्या बोल रहा हूँ मैं पहला पॉइंट क्या है हाइड्रोजन की स्तिती निश्यत नहीं थी अच्छा आपको तो पता है ना यह पिरूडिक टेबल परमानों भार पर आधा रही थी तो ऐसा भी तो है जिसे कार्बन इसके तीन अपर रूप पाये जाते हैं अपर रूप बोले क्या बोलता है आईसो टॉप सम अ बार नएगे, इस्तिती, समिस्थानिक देखो मैं बात करता हो, इस लाइन दो फिर complete कराता हो कार्बन के 3 रूप पाये जाते हैं, एक रूप पाये जाता है कार्बन 12, मार्बन 13, एक पाये जाता है कार्बन 14 लेकिन आप इन तीनों में देखोगे तो कार्बन का पर्मानु कर्मांग क्या मिलता है छे तो क्या ये ऐसे तत्व हैं क्या तीन जिसमें पर्मानु कर्मांग तो समान है और पर्मानु भार अलग-अलग है क्या ऐसे तत्वों को बोलते हैं समिस्थानिक नाम से क्लियर हो रहा सम इस्थानिक क्या इनमें पर्मानो कर्मा एक इस्थान पर है क्या लेकिन हमें तो पता है ये साड़ी तो पर्मानो भार पर है तो क्या इसने कारबन के लिए तीन जगे छोड़ी है क्या मेंडलीव ने नहीं सिर्फ एक जगे छोड़ी या तो ये कारबन आ सकता है यह यह आ सकता यह यह आ सकता क्या यह तीनों कार्बन मेंडलीव की टेबल में आ सकते हैं क्या एक साथ नहीं आ सकते हैं इसने सम इस्थानिकों के लिए कोई जगे नहीं छोड़ी यह दूसरी कमी है इसकी नेक्स लाइन में लिखे मेंडलीव की सारनी में मेंडलीव की सारनी में सम इस्थानिकों के लिए कोई स्थान उपलब्द नहीं था कोई स्थान उपलब्द नहीं था क्लियर रहेगा अच्छा समिस्थानिक क्या होता है ये एक चेप्टर आएगा परमाणू सरंचना, वहाँ पूरा डिटेल में पढ़ लेंगे हम, अभी आप चाहो के थोड़ा पोछ लिखवा दो, तो मैं इतना बता देता हूँ, समिस्थानी का मतलब क्या है, ध्यान रख लेना, ऐसे तक तो, जिनके परमाणू करमां तो हो समा परमाणू करमां क्या होंगे? समान, लेकिन परमाणू भार क्या होंगे? अलाग, अलाग, ये लिख लो आप तो example देना चाहूं तो example दे देता हूं जैसे carbon की बात करो तो carbon के 3 समिस्थानिक मिलते है carbon 12 carbon 13 और carbon 14 hydrogen की बात करो तो hydrogen के भी 3 समिस्थानिक मिल जाते है hydrogen deuterium tritium yellow मैंने आपको दूए example देती है बड़ जादा detail हम किसी और chapter में पढ़ने वाले नाम आगिया, समझा दी है मैंने या पर्मानु कर्मांग समान होंगे पर्मानु भार अलग अलग होंगे पर्मानु कर्मांग को आप Z बोलते हो क्या और पर्मानु भार को ये बोलते हो क्या ये जो हम उपर लिखते हैं ये पर्मानु भार होते हैं और जो नीचे की तरफ बेस में लिखावा है ये पर्मानु कर्मांग होता है कल की क्लास में था और कल की क्लास जिनकी मिस हो गई है आज जो आए उनके लिए ये रहेगा असर हमें कैसे पता पड़ेगा पर्मानु कर्मांग क्या पर्मानु भार क्या डॉन वरी वही पर्मानु सरंजना वाला जो चेप्टर आता है उसमें वापस पूरा का पूरा परमानु भारों के बढ़ते क्रम में है क्या बिल्कुल लेकिन कुछ जगे पे इसने परमानु भारों के बढ़ते क्रम का उपयोग नहीं किया कुछ तत्वों को पहले रख दिया जिनका परमानु भार जादा है और उसके बाद कुछ ऐसे तत्वों को रखा जिनका परमानु युग्म मिले जहां परमानों बार जादा वाले को पहले रख दिया कम वाले को बाद में रख दिया तो यह आसंगत युग्म हो गये गया ऐसे युग्म अमारी सावर्षाणी में मिले अच्छा पूरी की पूरी आवर्षाणी अभी वाली जो लेटेश चल रही है उसमें से दिया चार ऐसी जगह जाँ पर असंगत युग्म है लेकिन उन चारों में से केवल एक ही असंगत ऐसा युग्म है जो मैंनली की सारणी में है बाकी वाले खुजी ही नहीं गहे थे इसलिए हम उसको संगत मान नहीं सकते तो मैं चारों लिखवा दिता हूं और जो इम्पोर थे हिसारनी में कुछ आसंगत युग्म उपस्ति थे जिन में पर्मानु भार के बढ़ते क्रम का उप्योग जिन में पर्मानु भार के बढ़ते क्रम का उप्योग नहीं किया गया अब मैं आधुनिक आउर साणी में जितने भी ऐसे आसंगत युग में उनको एक साथ लिखा रहा हूँ यहां मैं पहले लिखा रहा हूँ कि इनका पर्मानु भार अधिक है फिर भी इनको पहले रख दिया और यहां जो लिखूंगा उनका पर्मानु भार कम है फिर भी इनको बाद में रखा ऐसा तो नहीं करना चाहिए था इनको पहले रखना चाहिए था और इनको बाद में रखना चाहिए था देखो कौन कौन है आरगन अगर आप देखोगे और पोटेशियम आप देखोगे तो देखना पोटेशियम को बाद में रखा गया और आरगन को पहले रखा गया और इसका पर्मानु भार कम है और इसका पर्मानु भार जादा है तो भी यह पहले नहीं होना चाहिए था औ इसको बाद में होना चाहिए था लेकिन इसको पहले रख दिया आगे देखो और कौन कौन से थे थे थोरियम प्रोटेक्टीनियम पी-ओ यह ऐसे जिनमें भी इस क्रम को फॉलो नहीं किया गया और फिर है कोबाल्ट और निकल इनको भी बिना क्रम के अनुसार रख दिया गया यह सभी के सभी आसंगत युक में क्या अब इनको याद कैसे रखे उस पर आते हैं आपने देखा होगा जितने भी एक्टर्स लोग होते हैं यह एड करते हैं जिसे कोई कोल्डरिंग की एड करता है कोई पेपसी खोला अभी गर्मी का मोसम आ रहा है वो केटरिना केव से आप ही हो आजे देव गन के विबल काने कणकण में केसर का दम तुम्हें क्या लगता है वह विमल खा रहा होगा एक रूपे की पूरी खाएगा वह विमल की एड करता उसको पैसा मिलता इसी टाइप से जितने अभी क्रिकेट में चल रहें आई पिल के दिखा होगा अभ सचिंध्यादल कर और आमिर उसको अमिर कान यंग मोटा था तो आमिर कान के बगदा पैसि को आचे मुझे लगाता है एड करता है फिरक देता वह पी नहीं रहा बिटा शिरम एड कर रहा है यही सी ट्रिक आजाएगी देखो आमिर खान आ गए क्या दोनों आमिर खान तेरी इच्छा तेरी इच्छा थंडा पेप्सी आप बोलो कि पेप्सी के लिए पी यह आ था पी ओ आ गिया रहे इत्ता तो याद ही रख लोगे रहे तेरी इच्छा थंडा पेप्सी क्यों नहीं पीता क्यों नहीं वाई मुँपे लगा के क्यों रख रहा है क्यों नहीं याद हो जाएगा क्या अच्छा अपने को क्या पूछेगा सर आपने तो च्यार क्रम लिखा दिया आपको अगर पूछा तो यही पूछेगा इसके अलावा कुछ नहीं पूछेगा कारण किया है NCRT में एक ही लिखावा leality में किते युगम होते है चार युगम पाये गए ते लेकिन किस में अदुनी काहड़सानी में से मिलता है और मैंटलिक के अंदर केवल ये मिला लिए निकलो याद करलो याद करना हो एक ही करना हो सिर्फ एक को याद करना ये टेलूरियम और आयोडीन आयोडीन का पर्माणु भार कम होते हुए भी बाद में रखा गया और टेलूरियम जिसका पर्माणु भार साधा है फिर भी इसको पहले रख दिया तो फिर पर्माणु भार के बढ़ते करम का उप्योग का हुआ गलत बात है इन्हें बोलते हैं असंगत युग्म ट्रिक मैंने लिखा दिये लंब सम्याद हो जाएगा अपना काम निकल जाएगा अच्छा इसके अलावे बिसर और कमिया थी कि इस टेबल की बहुत सारी कमिया है समान गुणों वाले तत्वों को अलग अलग वर्गों में रख दिया गया अलग अलग गुणों वाले तत्वों को समान वर्ग में रख दिया गया ये क्यों नहीं लिखवा रहा हूँ यह यहां पर mentally फ़तम हो गया काफी important था mentally उसके बाद में आता है मोजले हेंडरी मोजले की विग्यानिक था और उसने फिर एक दिया था एक table उसको आप हम मानते हैं आधुनिक आवर्थ सार्नि तो heading की सीधी लिखवा दो आधुनिक आवर्थ सार्नि आधुनिक आवर्थ सार्नि देखो इसमें काम की बात है क्या क्या है आधुनिक आवर्थ सार्नि हेंडरी मोजले नाम का एक विग्यानिक था उसने बनाई अच्छा यह two copy किसकी नकल करके आया मेंडली rätt और वाई साव अपनी टेवल बनाकर चलाके क्या चैंज़िस्की एभी में बताता है लिटिल बिट छोटे मोटे चेंजिस ज रियल में चेंज़िस दिखते भी नहीं बैसे चेंज़िस करके है तो बाइवन पॉइंट लिखते चलते सबसे एन और लुकत ये किसने मनाई थी तो लिखो इसे हैंरी मोजले ने बनाया हैंरी मोजले ने बनाया अच्छा दूसरा पॉइंट जो मेंडली उसे अलग था वो क्या था कि यह पर्माणू भार पे नई पर्माणू कर्मांग पर आधारित हैं अमेशा अधियान रखना यह पॉइंट नेक्स्टाइन में लिखें यह सार्नी पर्माणू कर्मांग पर आधारित थी यह सार्नी पर्माणू कर्मांग पर आधारित है चलो आगे बढ़ते हैं अच्छा अगला पॉइंट यह देखते हैं कि अगर यह पर्माणु कर्मांग पर आधारित है तो हेंड्री मोजले ने काम क्या किया था वो देख लो हेंड्री मोजले ने हर एक तत्व लिया इससे कुछ X-rays को उसने क्या कराया है एमिट करवाया मतलब क्या बोलते हैं उसको उतसरजित करवाया तो किसी भी तत्व द्वारा उतसरजित जो X-ray उसकी जो आवरती होती है आवरती का तो लिया है उसने स्क्वेर रूट और इसका ग्राफ किसके साथ बनाया है पर्माणू कर्मांग के साथ यह काम इसने किया है नेक्स लाइन में लिखेंगे, मोजले ने परमाणो करमांग तथा परमाणो करमांग तथा उच्सरजित एक्स रे के उच्सरजित उच्सरजित एक्स किरण की आवरती अच्छा, स्क्वेर रूट को क्या बोलते हूं इंदी में, किसी को पता है, अंडरूट तो होई बात होई, स्क्वेर रूट क्योंकि यह कुछ ऐसी हिंदी है, जो मुझे नहीं पता है, कोई है, जो हिंदी पता होई, स्क्वेर रूट कि आवरती और ऐसे लिख देना आवरती की साथ, ब्रेकेट में क्या कर दो, एक्स किरण की आवरती और यह ब्रेकेट में लिख दो ब्रेकेट में लिखो वो, अंडरोट म्यू, इसको म्यू बोलते हैं, आवरती का अध्यन करते हुए, का अध्यन करते हुए, सारनी बनाई, क्योंकि हो सकता है, कभी आप से ये पूछ ले, कि उसने परमाणू करमांग के साथ किसका उप्यो किया, तो ध्यान रटना, एक्स किरण की जो आवरती होती है, उसके स्क्वेर रूट का उप्यो किया था, वो आ पर्मानु भार गलत है स्क्वेर रूट ओफ आवरती और पर्मानु कर्मांग सही बात है फिर बोल देगा गलनांक और पर्मानु कर्मांग गलत बात है गलनांक और पर्मानु भार गलत बात क्लियर रहेगा बोल सकता है मुझले ने निम्न में से किस आदार पर अपनी आवर् नहीं पर्मानु कर्मा के पता पड़ जाएगा यह बहुत वाला कुशन बताया मैंने लेकिन लाइन अमने ध्यानक नहीं क्लियर रहेगा आगे चलते हैं अब देखते हैं इसने कौपी कैसे किया है मेंडलीव को मेंडलीव ने क्या बोला कितने आवर थे यहां यह बहुता है मेरे भी आवर साणी में साथ आवर थे अच्छा मेंडलीव के वर्ग कितने थे आठ थे क्या और आपको पता है मेंडलीव के जाने के बाद एक सुन्नी वर्ग और जुड़ गया क्या इसने बास और बास रोमन को अटाकर अरेबिक वर्ड यूज किये यह अभी तो यह अपने उन टू त्री फॉर लिखते वाएं लेकिन वर्ग को आप अभी कैसे लिख रहे थे एक दो तीन ऐसे लिख रहे थे क्या मोजले क्या आ हो लगा एक दो तीन चार ऐसे लिखता गया तो पागल बना रहा है नाम ही तो चेंज कर रहा उसका अरे बागी चीज त पहले तो इसके वी वर्क कितने आठ वर्क देखो में जीते दीत फिर एक और जुड़ा था क्या कौंसा जुड़ा था शुन्य वर्क उसमें तो अक्रिय कैसे इसने जोननों बोले कौन-कौन से एक से 8 और सुन्ये तो और से नहीं है कितना बन रहा हो फो यह से आट कौन सो बल सारणी में कुल नोवर्ग कुल नोवर्ग अच्छा ब्रेकिट में क्या लिखोगी कुल नोवर्ग में वो लिखोगे एक से आठ लेगिन एक से आठ अब आपको ये वाले वर्ड यूज करने ना की रोमन तथा सुन्य वर्ग हो गए ना नोग टूटल एक से आठ तता सुन्य वर्ग तता कुल साथ आवर्थ उपस्तित थे तता कुल साथ आवर्थ उपस्तित थे क्लियर अब आगे बढ़ते इतना ही पढ़ना इसके बारे में अब इसके बारे में एक और पढ़ लेते हैं कि आधुनिक आवर्थ नियम भी दे दिया गया जैसे मैंने आपको बोला ना मेंडलीब ने भी अपना आवर्थ नियम दिया था उसने क्या बोला था तत्वों के आतिक तता रासाइनि गुण उनके परमानु कर्मांग कों के आवर्थी फलन होते आरे उसने परमानु भार बोला था मैंनलीब ने इसने परमानु भार की जगे परमानु कर्मांग जिप्ता दिया शेम चीज नाम ही तो बदला है हो जाएगा अगला हेडिंग मदब छोट इसी के नदर है चुटा साइडिंग है लेके अधुनिक आवर्त नियम अधुनिक आवर्त नियम वो आदुनिक आवर्थानी थोड़ी है उन्थ लॉंग फॉर्म है दीर प्रूप है उसका वो मौजनेन नहीं दी चार विग्यनिकुने मिल के दी ती दिखाँगो आप आने वाला की क्या लिखेंगे आदुनिक आवर्थनियम लिखेंगे इसके अंदर लिखें तत्वों के तत्वों के भौतिक तथा रसाइनिक गुण उनके पर्मानु कर्मांकों के अवर्थी फलन होते हैं आवर्थी फलन होते हैं पर्मानु भार की जगे पर्मानु कर्मांक कर दिया चलों यह आदुनिक आवर्शार नी थी अब जो हम लोग अभी जो टेबल देख रहे हैं किसी ने पिरिडिक टेबल देखी होँख्ट नहीं भी देखी या तो आज या मंडे को आपको एक printed copy मिल जाएगी, एक page मिल जाएगा, हम लोग तो वैसे तो कौशिश करना कि आप यह आउरसानी खुद अपनी copy में बनाए, लेकिन अगर कोई नहीं बनाना चाहरा है, तो at least वो जो page आपको मिलेगा, वो चिपका ज़रूर लेना आप अपनी copy में, बना काम चलेगा नहीं, वो anyhow रटना पड़ेगा, अच्छा वो table आज अगर बन जाएगी, तो कल हम लोग क्या करेंगे, मैं उसको रटने के tricks बता दूँगा, तो हमें आधुनिक आवरसानी पूरी पूरी रट भी जाएगी, अब थोड़ा सा confusion होता माइन में, कि हमें जो table मिलती है, वो आधुनिक आवरसानी है या कोई और है, वो आधुनिक आवरसानी नहीं है, वो आधुनिक आवरसानी का दीर की रूप है, उसको और खोल के बना दिया गया है, इसे बोलते है long form of the predict table, चार वेग्यानिकों ने मिल के बनाई थी, ये बात आधुनिक आवरसानी थी, उसको और खोला, और खोल के 18 वर्थ बना दिये, और एक नई टेबल बना दिये, क्लियर आईगा, उसका heading लिखते हैं हम लोग, next heading लगा दे, आधुनिक आवरसानी का दीर गरूप, आधुनिक, आवरत, सार्नी का दीर गरूप, long form of the predict table, modern predictive, किनों ने दी, हमें कोई मतलब भी निये, क्योंकि ना कहीं लिखावा है, ना कोई बात, अपने कोई tension क्यों लेनी है, जो LC item लिखा, वो ही पुछेगा, उसे बाहर तो ऐसे नहीं जाएगा, आचा, जिन्नों ने भी heading लगई, और उनको लगता है, उनकी heading किसी page के top पे है तब तो पूरा page खाली छोड़ दो, और अगर ऐसा लगे नहीं मेरी copy के यहां heading आईए, तो लिखते चलो आगे, जिनके top पे आगिया, खाली छोड़ दो, अगले page से लिखना चालो कर दो, क्योंकि यहां फिर आपको table बनानी है, और जिसके आदे में आगिया, थोड़ा सा meter लिखो, आगे page आते ही, खाली छोड़ देना, जिसके दो लाइन बची कोई बात नहीं, दो लाइन लिखो, अगला page आते ही, खाली जोगे छोड़ना, उसमें table बनानी है, या तो बना लेना, या चिक्का देना, जो आपको मिलीगे, clear रहेगा, चलो, अब मैं आपको बताता वही सब्द आने वाले, लिखेंगे कुल वर्ग, अठारा, कुल वर्ग कितने हैं, इसमें, अठारा, अचा कैसे यूज़ करना है, एक से अठारा, रोमन नहीं है कहीं पे भी, रोमन सिर्फ मैंडलीव में था और कहीं पे भी नहीं, एक से अठारा, clear, अचा कुल आवर्थ क कितने हैं, साथ, अब हम एक एक आवर्थ को पूरा में बता देता हूं, डिटेल में, कि कौन से आवर्थ का क्या नाम दे दिया, उसमें कुल कितने तत्व हैं, उसे से ही याद हो जाएगा उसका नाम क्यूं दिया, देखना, हटा दू इन सब को, एक छोटा सा हम लोग आव पीरियड, यनि लगुतम आवर्थ, पहले का नाम क्या है, लगुतम आवर्थ, अचा इसका नाम लगुतम आवर्थ क्यूं दिया गया है, क्योंकि यहाँ पे कुल तत्व कितने हैं, इस आवर्थ में केवल और केवल कुल तत्व कितने मिलेंगे, दो ही मिलेंगे, जिस पू हुआ ना shortest period हो गया ही दूसरा देखो सेकंड जो आवर्थ होता है इसमें कुल तत्तु मिलेंगे आपको आठ क्या दो से जाधा मिलें क्या तो यह लगुतम तो नहीं रहा यह होता प्रत्थम लगु आवर्थ इसका नाम क्या देते हैं फॉस्ट लगु आवर्थ कितने तत्थ्धी मिलेंगे आठ अच्छा इसको सेकंड क्यों बोल रहे हैं क्यों कि तीसरा आवर्थ है ना इसमें भी कुल कितने तत्य मिलते हैं हाट ही मिलते हैं तो दोनों को लगू बोलता तो मामला घड़वड हो जाता इसको बोल दिया प्रतम लगू इसको बोल देंगे वित्य लगू इसका नाम क्या हो गया है सेकेंड लगू आवर्थ पुल तत्व कितने हैं इसमें आठ तत्व है अब देखो चोता और पांचवा सेम वही बात चोता और पांचवे को देखो चोते का नाम क्या है फस्ट दीर्ग आवर्थ अचा इसको दीर्ग क्यूं बोला क्योंकि इसमें और भी जादा तत्व हो गए कितने तत्व आ जाते 18 अचा पांचवे को नाम क्या दिया है सेकिंड दीर्ग आवर्थ क्यों बोला क्योंकि इसमें भी कितने 18 आगे चलो छटे पे देखो छटे आवर्थ को क्या बोलते दीर्गतम आवर्थ बोलते अब आप चाहो तो इसको first दीर्गतम बोल सकते हूँ हम क्या बोल सकते हैं first दीर्गतम या सिर्फ और सिर्फ भी क्या बोल सकते हो दीरगतम दोनों बाते हैं सहिए क्यों बोलते हैं इसमें तब तु कितने हैं 32 है अब देखो साथवे को अगर इसको first बोलोगे तो इसको क्या बोलना पड़ेगा second दीरगतम और अगर इसको सिर्फ दीरकितम बोला है तो साथवे को बोलना होता है इनकम्प्लीट आवर्थ यानि और इनकम्प्लीट क्या होता है अपूर्ण अपूर्ण वैसे अभी अपूर्ण नहीं रहा है लेकिन अपनी नाकम्प्लीट क्या है अब यहां से कुष्चन क्या वनेगा साथवे आपको चोथे आवर्थ में कुल तत्व हो सकते हैं दो, आठ, अठारा, बत्तिस बस यही से तो निकलेगा कुश्चन उतार लो यह चीज़ यहां लग लेना इस चीज़ को कि पहले अवरत में सिर्फ दो तत्व होते दूसरे अवरत में आठ होते तीसरे अवरत में आठ होते चोटे आवरत में 18 होते हैं पांच वे में 18 होते हैं चटे में 32 होते हैं और साथ वे में 32 होते हैं अब यह मत कर ले ना सर अमने सब को जोड़ा 118 हुए नहीं पर आप बोल रहे हो अभी 118 तत्व है तो फिर और तत्व कहा गए आवर साणी में नीचे दो लाइने और बनीगी 14-14 तत्वों की 32 सत्व और भी हैं वैया वैसे तो इसमें इंक्लूड हो गए हैं फर्स्ट दीरकतम और सेकिंड दीरकतम में लेकिन उसको रखते नीचे की तरफ है जोड़ों के तो साइट 118 हो जाएंगी करके देखते देखो आप उतारते चलो चोशट और चत्तिस कित्ते होगे सो आट और आट सोला होगे 118 इंक्लूड होगे इनमी तागे आवर्साणी मनाते हैं ना तो हम दो लाइने नीचे और लिखते लेकिन इंक्लूड इट करके लिखे में यां 32 और 32 में कि टोटल कुल तत्व किते हैं 118 यह लोगी है लाइव का टाइम से में अच्छा वर्ग मूल बोलते हैं स्वेर रूट को एक स्टूडेंट ने मुझे उलनाइन बता दिया है आप अपडेट कर ले ना उसमें आवर्तिका वर्ग मूल लाइव का टाइम सेम रहेगा हमेशा बेलकुल यह सही बात है नील बोर रेंग है वो रेंग नहीं है रेंग और वर्णर है नॉट बर्णर और मोजले तो नहीं बोल सकते इसमें बोर है एक बेरी है एक रेंग है एक वर्णर है मोजले साब को नाम दे सकते हुचाओ तो लेकिन मोजले ने सिर्फ आदुनिक आवसाने दिये दीर ग्रूप चार लोगों ने अलग भी है तराग्या क्या आमने आवर्ण के बारे में बात कर ली हमें वर्णों के बारे में भी बात करनी हो अच्छा फिर आपको लग रहा होगा 18 तो आपने कर दिये यह 18 लाए कहा से आधुनिक आवर्साने में तो 9 थे बताओं मैं आपको कहा से कोपी किया ये भी कोपी की भी हर आवर्सानी मेंडलीव की आवर्सानी से निकली है सबसे फेमसी मेंडलीव था आप खुदी जानते हूं एक से लेके साथ तक फिर था आठ और फिर था सुन्नि यही तो थे मेंडलीव में अब देखो क्या उसने एक से लेके साथ तक को दो-दो भागों में बाटा क्या तो एक से लेके साथ को अगर दो भागों में बाट दिया तो साथ को दो भागों बाटो गए तो ये भी साथ हो गए, ये भी साथ हो गए कुल यहां पे कितने वर्ग मिल गए चवदा मिल गए क्या और ये देखो ये एक और वर्ग मिल गए क्या आगे जाके जो तीस आट वा था ना, जिसको मेंडलीव ने बिल्कुल नहीं बाटा इसको तीन भागों में बाटा था किसमें इस आधुनी के दीर गुरूप में, कितने भाग बना दिये तीन, तो देखो चवदा ये येरा पंदरा, येरा सोला, येरा सत्रा, येरा अठारा हो गए ना कुल अठारा तो अठारा कहां से आये, आये ते वहीं से आये थे, क्या किया एक से साथ को तो बिचारा मेंडली भी बाट के चला गिया, चवदा तो वो थाई, आठवे को उसने नहीं बाटा ये दीर कुरूप वाले ने आठ को तीन भागों में बाट दिया, नाम क्या दिया, कुछ नहीं दिया, सीधा आपने तो एक से अठारा ही उसकिया उन्होंने, तो आपको मिल गया चवदा के बाद 15, 16, 17 हो गए 17, वो सुननी वाले को क्या नाम दे दिया, अठारा, खतर हो गया, क्लियर, अठारा कैसे पता पढ़ ग अच्छा, इन्होंने इसी की कोपी की, अगर ये पर्मानु कर्मांग बोल देगा, तो इनको सुनेगा कौन, इन्होंने नाम दे दिया, इलेक्ट्रोनी विन्यास, अगर आपको कोई पूचे, दीर गुरूप की जो आवर साणी है, वो किस पर आदारित है, इलेक्ट्रोनी विन्यास के आदार पर, क्लियर आएगा, नेक्ट्स लाइन में लिखे, लिखे, यह दीर गुरूप, यह दीर गुरूप, इलेक्ट्रोनी विन्यास के आदार पर, बनाया गया, यहर दीर गुरूप, इलेक्ट्रोनी विन्यास के आदार पर, बनाया गया, क्लियर, आगे बढ़े, अब देखो, आवर्द के बारे में बाते हो गई, अब वर्ग के बारे में बाते बाते कर लिए क्या, चलो कितने वर्ग थे 18 वर्ग सारे वर्ग याद रखने की आउशक्ता नहीं कुछ जो जो important वर्ग है उनके बारे में बात करते चलता हूँ देखो सबसे पहले हम वर्ग की बाते कर रहे हैं अब वर्ग में जो पहला वर्ग है न इसका नाम क्या दिया गया शारिये धातुए शारिये धातुए जो वर्ग नमबर दो है न इसको नाम दिया गया था शारिये म्रदा धातुए शारिये म्रदा धातुए अच्छा वर्ग नमबर तीन से लेके वर्ग नमबर ग्यारा जो है न इनको नाम दे दिया गया था संक्रमन तत्व या संक्रमन दाथ संक्रमन अपसं ca tying दात वे बोल सकते हो आप संक्रमन तत्व बोल सकते हो कुछ भी वह थी आपके चाइध है जो वर्फ नमबर 11 लो उसी से ही सिक्के बनाए जाते हुआ आपको को अभी आपके बाद टेबल है नहीं जब कल टेबल मिल जाएगी मैं आपको बता देता है उसमें कौन-कौन से चत्व आते हैं उसमें कौपर आता है उसमें चांदी आती है उसमें सोना आता है क्या इसी की सिक्के मिलते हैं अरे चांदी का सिक्का सोनी का सिक्का ही तो रखते लियार अच्छा जो वर्ग नंबर बारा है ना इसमें मैं बता देता हूं कौन सी दातु में आती है इसमें दातु मिलेगी जिंक इसमें दातु होगी कैड्मियम इसमें दातु होगी मर्कुरी जो ये मर्करी है ना इसको आप हिंडी में बोलते हो पारा जानते हो ना पारा जो थर्मामीटर होता है आपको कभी अगर सर्दी सुक्वाम हो LAURA यैर आपको फीवर आज आप धर्मामीटर से आपका टाफमान चेक करते हो गया कैसे टाफमान पड़ता है कि मर्कूरी है, वह expand करता है. इसलिए उपर चड़ रहा है, जितना उपर चड़ा हो Вамता देगा. तो इसलिए द्रहु में उपसीत है, क्यों से वाली architects ?मर्कूरी Vorteil.just का मतलब क्या होता कि यह जो तत्त होते ना इनका जो गलनांग होता है वो comparative कम होता है और जिनके गलनांग कम होते हैं वो जल्दी वास्ट में बदल सकते हैं एक example बताता हूं जिसे पानी है मैं पानी की कटोरी अगर आपकी stable पे रख दू तो क्या वो आदे गंडे में उड़ पूरा पानी नहीं गिसे लीकिन अगर मैं पेटरोल लग दूँआं एक कटोरी में क्या पेटरोल और जाएगा वह य收看 थे तो दोनों दरव पानी नहीं वृदा सर पेटरो zad उड़ गया सर ऐसा क्यों इसका मतलब है जो पेटरोल था उसका क्वातनां क्या है कम है जिनके होते हैं वो जल्दी उड़ जाते हैं वो जो जल्दी उड़ जाते हैं उन्हें बोलते हैं वास्पशील प्रदार इसका मतलब ये तीनों धातू को आप वास्पशील जैसा मान सकते हो क्या बाकी की तुलना में बेलकुल मान सकते हैं इसलिए वर्ग बारा को बोलते हैं कि अटा सबसे उप़र इसलिए उसको बोल दितेए बॉरॉन परिवार उसके आगे जो चौो दोट वरकिया हूँ सबसे ऊपर गश्यूद सबसे दो ऎकार देता। माननोइ वो चौδरी है उनके घर के बार नहीं लिखता हूँ ज Ой होता चौद्री परिवार आप का हरॉडिक्स वाकत करता है लेखते लगए ना चौधरी परिवार का मतलब है अंदर जो भी है सारे चौधरी साम्ले अ तो इनका दिखो सबसे उपप्र कॉन है बोर्ड बोर्ड ऑगया इंका लिडर तो नागी नीचे क्वों है कोई नहीं पूसा तुम सब कहुं बोरे बोर्ड परिवार आपका हर्दिक लेकिन हैलोजन वाले जो फ्लोरीन, क्लॉरीन, डॉमीन, आयूडीन है, वो बोलते हैं नहीं हम एक और नाम रखेंगे, अपना नाम अलग रखते हैं बदलके रखते हैं, आप बहुता है यह ना अक्से कुमार। जानते हैं अक्से कुमार को फिल्म सार्थ, उसका रियल नाम क कुट्टे के नाम पर होगा गया नहीं उसने ऐसा नाम रखा जो थोड़ा सा केची नाम हो लोग ऐसा करते हैं जनली अपना नाम बदल लेते बदलने से वह फेमस हो जाते फिर वह वही वही नाम कंडिलियू कर लेते समझ के रहे तो अक्षेकुमार का नाम अक्षेकुमार नह तो नाम बदल रहा है, अपन भी नाम मदलेंगे, उन्हों ने अक्सिजन अपना नाम मदल के बोल दिया, हम है चलकोजन परिवार, वो हेलोजन, हम चलकोजन, नाइट्रोजन बोला रहा है, यह तो नाम मदल रहा है, हम भी नाम मदलेंगे, वो अपना नाम क्या कर लेता है, न तो आजाओ किस-किस ने नाम बदल लिए उनको लिख दे तो जो पंद्रुवा परिवार है जिसको आप बोलते थे नाइट्रोजन परिवार आपका हार्दिक स्वागत करता है यह थोड़े से पड़े लिखे हो गए और इन्हों अपना नाम बदल लिया और बोल दिया खुद निको जबनेखा अंग्रेस नाम लग रहा मज़ा अएगा शोल्वा परिवार देखो कौँन थे उक्षिजटन परिवार गजैं नहीं आतो वी नाम लग司 आतो टेखातो अगलिपसे हो जेल्को ढगाраत voter अधर्वा कौन है हेलो जन परिवार यह लो भईया यह अभी अठारवा बचावार उसका नाम भी लिखना मुझे लिखी देता हूं इसको कंप्रेस करते हैं थोड़ा दिख रहा है किया पीछे तक अठारवे पर आजाओ चलो अठारवे को बहुत सारे नाम दे दिए इसको बोल देते हैं सुन्निय वर्व और इसको नाम क्या बोलते हैं अक्रिय गैसे और क्या नाम बोलते हैं उसको उत्करस्ट गैसे अपक्रस्ट चर लिखते हैं उत्करस्ट गैसे हिंदी आप देख ले न आपके हैवे साथ और इनको क्या बोलते हैं नॉबल गैसे ये लोग्या ये उतारो आप यह वर्गों को निप्ता दिया मैंने पहले वर्व का नाम है शारीय दातो दूसरे वर्व का नाम है शारिये म्रदा धातु एक्सामिने डाइट ही बोल देगा शारिये म्रदा धातु वर्ग है पहला आटवा दूसरा तेरवा दूसरे पर टिक कर दिया होगी आपने चार नम्मर आगे समझ गे रहा है इसलिए याद रखने पढ़ेंगे आप इन में से ज़्यादा इंपोर्टेंट कौन है इस शुरुवात वाले दोनों बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट है शारिये दातु और शारिये म्रदा धातु किसी भी आलत में याद होने चाहिए इसके अलावा 18 वाला याद कर लेना बाकी दीरी दीरी याद होते जाएंगे हेलोजन वेलोजन तो वैसे भी याद जाएगे आज के लिए सिक्का दातु वर्ग और वास्पिचिल दातु वर्ग पूछते नहीं है बहुत समय पहले पूछा करते थे आप चाहन से थोड़े इस दीरी याद कम तम होसे नहीं है कि अच्छ कि अच्छ कि अच्छ कि अच्छ कि में थोड़ा सा पार्ट और बचा जो रटने का है कल आदे गंटे के बाद conceptual पार्ट आजाएगा मतलब समझने वाला पार्ट आजाएगा फिर बहुत अच्छ चेप्टर होता चलेगा अभी तक सब रटने का था सोचना अभी इसमें क्या कर सकते हैं रट ही तो सकते थे कल से समझने में मज़ाएगा कुश्चन सवालक कल से होंगे आप जो डिपीपी मिलेगी उससे कुश्चन सबर करो अभी मिली भी नहीं होगी एक दो दिन मिलेगी फिर आप कुश्चन सबर करों अभी तक का जो भी पाठ्ट है सारा रटनी का समझ में आया बहुत बढ़िया बाद है नहीं आया उससे भी बढ़िया बाद रटना यह तो है खाल से समझ में नहीं आया तो गब राने की ज़ुरूरत है यहीं पूचलिया करना आप इसका इंतजार ना करें कि दो बज़े बाद हम जब चूटेंगे सर नीची मिलेंगे तब हम पूचेंगे ना चलती भी क्लास हम पूचो के तो हो सकता आपकी चीसी किसी और को भी संद में नहीं आए क्लियरिटी यहां पर जल्दी आजाएगी नीची मुझे ढूणोगे में नहीं मिला तो फिर कंसेप्ट मिसमेच वाला गर पर लेके जाओगे क्या मतलब यहीं पर हर चीज की क्लियरिटी आजानी चाहिए उतारा गया आगे बढ़ें अब हम देखते हैं कि इन सभी तत्वों में गैसे कितनी है उपद हातुएं कितनी है इनके उपर आते हैं यह भी रट्टे कितनी है हटाता हूं फिर में इसको अब जो लिका हुआ कम्प्लीट रट्ट नहीं पढ़ेंगे हटाएं क्या तारलिया सबने देखो भाईया आपके इस पूरी आवर साणी में गैसे कितनी है संक्या कभी नहीं पूछेगा वो आपको वो तत्व पूछेगा जो गैसों में एक तो अठारवा वर्ग जो पूरा है अभी आपने टेबल नहीं मनाई आपको अठारवे आइड्रोजन गेसिय तत्व है नाइड्रोजन गेसिय तत्व है ऑक्सिजन गेसिय तत्व है फ्लोरीन गेसिय तत्व है क्लोरीन गेसिय तत्व है प्लस सभी अक्रिये गैसे वैसे तो मैं कह रहा हूँ कोई नहीं पूछेगा कि कुल कितनी है गेसी तत्तू अब आप खुदी समझ गए साथ आगर थे तो साथ अगरी कैसे हो गई और यह देखो आठ नो दस ग्यारा बारा जब मैं पढ़ता था तब हमारे टाइम में 11 गेसी तत्तू माने जाते थे 11 को टिक करना पड़ता था अब आपके यहां पे कितना टिक करना पड़ेगा 12 इसलिए कह रहा हूँ पूछेगा नहीं क्योंकि बहुत साल पेले आए वे कुश्चन में अगर यह कुश्चन पड़ोगे तो वहां 11 को सही माना गया है क्योंकि हमारे टाइम में 118 भी जो अक्रिये गेस है इसकी खोज हुई नहीं थी तो यह बाईसब थे ही नहीं अब इनकी खोज कर ली गई ठाड़ा हो गए क्लियर रहेगा उतारो यह चीज तो यह सी तत्व कौन-कौन से मिलेंगे आपको हाइड्रोजन है, डाइड्रोजन है ऑक्सिजन है, फ्लोरीन है क्लोरीन है और इसके लावा सभी अक्रिये गेस है जो फेमस फेमस अक्रिये गेस हैं वो तो मैं लिख देता हूँ एकसो अठारवी वाली किसी कामगी है भी नहीं वैसे यह लोग भया, यह मैंने छे अक्रिये के से यह लिखी है एकसो अठारवी वाली मैंने नहीं लिखी क्लियर रहेगा अब जैसे वो मर्कूरी के बारे में बोल देता हूँ मैं आपको आपको बता ना जो ह्ट था जिसको आपन बोल सकते हैं मर्करी और जिसको आप चाहो तो बोल सकते हो पारा यह है तो धातू लेकिन यह द्रव धातू है यह क्या है? किस ताप्मान पर? कमरे के ताप्मान पर कमरे के ताप्मान पर और इवन आप शुन्य भी कर दो कमरा को भी छोड़ो जीरो डिगरी ताप एक में लो आप 0 डिग्री भी ले लोगे ना बहुत ज़्यादा ठंड़त आत्मान ले लोगे तब भी ये द्रव में रहता ऐसी धातु है कौन मरकरी ये उता रहो हजी जिसको आप मरकरी बोल सकते हैं पारा बोल सकते हैं ये कमरे के ताप पर तो ही है द्रव जीरो डिग्री भी कर दोगे ना तरव भी द्रव में रहेगे जैसे पानी नहीं होता अभी कमरे के ताप पर क्या है द्रव में मैं जीरो डिग्री कर दूँगा तो बरफ में बदल जाता है ठोस हो जाता क्या मरकरी ठोस नहीं होती ये उसमें ही रहेगी इसलिए चाहे कितनी भी ठंड हो जाए, आप अपने सरीर का तापमान धर्मामेटर से नाप सकते हो गया, कश्मीर में भी लोग अपना तापमान तो नाप रहे होंगे, वहां तो तापमान माइनस फांस भी चला जाता है, माइनस दस भी हो जाता, फिर भी तो आपने सरीर का त आपमान देख लेते ना इसका मतलब पारा जीरो डिगरी ताप ले लो या उसे कम भी ले लो तब भी किसमें रहेगा द्रव में और भी बहुत सारी रटने की चीछे हैं तिसे और कितने सारे तत्व हैं जो द्रव में एक तो मैंने लिख दिया जो इंपोर्डेंट वाले इसक ले लो यह सबी द्रव तत्व इस पूरी आवर साणी में जितने भी द्रव तत्व है मैंने सारे के सारे एक जगे पर लिख दिये कौन-कौन हो गैलियम द्रव में ब्रोमीन द्रव में है सीजियम द्रव में है पेंशियम द्रव में माना चाहेगा मर्क्यूरी द्रव है और सीएल यह 112 नंबर तत्व है जो अभी रिसेंटली खोजा गया है हमेरे टाइम में नहीं था क्लियार यह लो यह उतार लो आज यहीं तक रखते हैं कि सब रटने के आपको रटने पढ़े लो आजे लो आजे लोगा में लोगा यहीं वो प्रव में देंटली देंटली खोजाए लोगा यह लोगा दो में अजैंगर यहीं पर वोगा लोगा रटने ।